हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक स्क्वायर शेप बना रही है, काफ़ी हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर इनकी रहने वाली है। और फिंगर्स को अगर देखा जाए तो फिंगर्स की लेंथ भी यहाँ पर काफ़ी अच्छी है, कुछ हद तक एनालिटिक टाइप की इनकी जो नेचर है वो भी रहेगी। और अगर देखा जाए तो इनकी जो सूर्य फिंगर है उसकी लेंथ यहाँ पर काफ़ी अच्छी है और इवन इनकी बृहस्पति फिंगर से थोड़ी ज़्यादा है, जिसकी वजह से इनके अंदर एडवेंचरस टाइप की नेचर इनकी रहेगी और रिस्क टेकिंग टाइप की पर्सनैलिटी रहने के चांसेस हैं। काफ़ी अच्छी क्रिएटिविटी भी सूर्य फिंगर की लेंथ की वजह से रह सकती है। और गुरु फिंगर का थोड़ा सा शॉर्ट होना फैमिली की तरफ से मिलने वाले सुखों में थोड़ी कमी रह सकती है। और अगर देखा जाए तो शनि फिंगर यहाँ पर काफ़ी अच्छी लेंथ में नज़र आ रही है, हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर रहेगी, मेहनती इंसान यहाँ पर यह नज़र आ रहे हैं इनके फिंगर्स से। और फिंगर्स के बीच में गैप आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा, यहाँ पर जो गैप्स हैं, जैसे इनकी सूर्य फिंगर में और मरकरी फिंगर में सेटिंग में ही काफ़ी ज़्यादा गैप है। और इसी तरह का गैप यहाँ पर गुरु और शनि फिंगर के बीच में भी नज़र आ रहा है। इस तरह गैप्स होने की वजह से व्यक्ति थोड़ी रिबेलियन टाइप के होते हैं और थोड़ा ज़िद्दी स्वभाव भी रहता है इस तरह का गैप होने की वजह से। तो यहाँ पर इस तरह की नेचर इनकी नज़र आ रही है, थोड़ा ज़िद्दी नेचर रहेगी लेकिन इंडिपेंडेंट टाइप की पर्सनैलिटी भी रहेगी। और ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं और अपनी मर्जी से ही कोई भी काम करते हैं। अगर मरकरी को देखा जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मरकरी की जो लेंथ है फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच पा रही है, लेकिन बहुत ज़्यादा लंबाई में नहीं है फिंगर। और यहाँ पर भी लो सेट हो रही है, तो थोड़ी शाई टाइप की नेचर रहने के चांसेस भी यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी फिंगर्स के बाद इनके माउंट्स को, और उसके बाद चेक करेंगे इनकी लाइंस को भी। तो यहाँ पर अगर एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है, आप देख सकते हैं, जिसमें शनि, गुरु और सूर्य माउंट को काफ़ी अच्छी स्पेस मिल पा रही है, लेकिन इनका जो मरकरी माउंट है यह थोड़ा सा शॉर्ट होता हुआ, जिसकी वजह से शर्मीला स्वभाव रहने के चांसेस रहेंगे, लेकिन बाकी माउंट की तरफ से यहाँ पर अच्छे रिजल्ट्स मैं देख पा रहा हूँ।
बृहस्पति माउंट को देखा जाए तो बृहस्पति माउंट पर अपवर्ड जाने वाली रेखा मौजूद है। कुछ इस तरह की रेखा जो ऊपर की तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही है, जिसकी वजह से लाइफ में प्रोग्रेस काफी अच्छी रहेगी। और एक आड़ी रेखा भी आप देख पाएंगे, कुछ इस तरह की आड़ी रेखा जिसको हम लाइंस ऑफ सिंपैथी भी कहते हैं। तो यहाँ पर सिंपैथेटिक टाइप की पर्सनैलिटी रहेगी और इस तरह की रेखा की वजह से व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा स्पिरिचुअल भी होते हैं। लेकिन यह स्पिरिचुअलिटी जो होती है छोटी एज में नहीं रहती, जैसे जैसे एज बढ़ती है स्पिरिचुअलिटी व्यक्ति के भीतर आती है और एज के साथ साथ ऐसे व्यक्ति पूरी तरह से स्पिरिचुअल माइंडेड भी हो जाते हैं। ओवरऑल कोई भी नेगेटिव चिन्ह मुझे इनके गुरु माउंट के ऊपर नजर नहीं आ रहा। काफ़ी उभरा हुआ इनका गुरु माउंट है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो थोड़ी सी फिंगर इनकी शॉर्ट थी वो कमी भी पूरी हो रही है और एक स्ट्रॉन्ग गुरु माउंट होने की वजह से फैमिली की तरफ से सुख भी व्यक्ति को मिलते हैं, मैरिड लाइफ भी अच्छी रहती है। बात करते हैं यहाँ पर इनके शनि माउंट की, तो शनि माउंट यहाँ पर मुझे एवरेज नजर आ रहा है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग शनि माउंट यहाँ पर नहीं है। आप देख सकते हैं थोड़ा सा फ्लैट और दबा हुआ शनि माउंट। और अगर शनि रेखा को देखा जाए तो शनि रेखा यहाँ पर लाइफ में स्ट्रगल भरती हुई कुछ इस तरह की शनि रेखा जो ऊपर की तरफ बढ़ती हुई और यहाँ पर ओवरलैप होती हुई इस तरह से चल रही है। पूरी तरह से एक स्ट्रॉन्ग और सीधी शनि रेखा का अभाव यहाँ पर नजर आ रहा है और इसी रेखा को काटने वाली रेखाएं भी यहाँ पर आपको नजर आएंगी, जो ऑब्स्टेकल लाइंस हैं, इसको राहु लाइंस हम कहते हैं। तो इस तरह की शनि रेखा यहाँ पर बनती हुई, जिसकी वजह से लाइफ में इनको कई बार अप्स एंड डाउन्स भी देखने को मिलेंगे और लाइफ में तरक्की भी रहेगी। अगर देखा जाए तो 36 की एज के बाद इनकी जो शनि रेखा है कुछ स्ट्रांग हो रही है। यहाँ पर जो एरिया रहता है, यहाँ पर माइंड की लाइन को भाग्य रेखा काट कर आगे बढ़ती है, उस एज को हम 36 की एज मानकर चलते हैं और वहां से इनकी जो शनि रेखा है स्ट्रांग होकर आगे बढ़ रही है, जो यहाँ पर शो कर रही है कि तरक्की काफ़ी रहेगी, लेकिन उसके लिए इन्हें काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्क भी करना पड़ेगा। और उससे पहले भी अगर देखा जाए तो फैमिली की सपोर्ट रहेगी, लेकिन ऑब्स्टेकल लाइंस काफ़ी ज़्यादा होने की वजह से लाइफ बहुत ज़्यादा स्मूथ नहीं रहने वाली। लाइफ में काफ़ी सारे अप्स एंड डाउन्स इनको देखने पड़ेंगे, तभी जाकर इनकी जो तरक्की है इन्हें मिल पाएगी। आगे आप देख सकते हैं इनका जो सूर्य माउंट है, सूर्य माउंट थोड़ा सा फ्लैट है और एक स्ट्रॉन्ग सूर्य रेखा का अभाव यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ, जिसकी वजह से गवर्नमेंट की तरफ से मिलने वाले बेनिफिट्स व्यक्ति को नहीं मिल पाते। और सूर्य माउंट अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो तभी व्यक्ति को एक अच्छा सोशल सर्कल भी मिलता है, सोसाइटी में अच्छा मान सम्मान मिलता है। तो यहाँ पर एक एवरेज सूर्य माउंट यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ। मरकरी की बात की जाए तो मरकरी माउंट यहाँ पर स्पेस में कम होता हुआ, अदरवाइज कोई भी प्रॉब्लम नहीं है मरकरी माउंट के ऊपर, थोड़ी स्पेस मरकरी माउंट को कम मिल रही है और मरकरी रेखा यहाँ पर कुछ इस तरह की मौजूद है जो एवरेज लेवल का बिजनेस एक्यूमेन शो कर रही है। एक बहुत लंबी और स्ट्रॉन्ग मरकरी रेखा और मरकरी फिंगर का अभाव यहाँ पर महसूस हो रहा है, लेकिन एवरेज रहेगा, बिजनेस करेंगे तो उसमें भी इनको बेनिफिट्स मिल सकते हैं। आगे देखते हैं इनकी मेजर लाइंस को। तो सबसे पहले हार्ट की लाइन की बात करने जा रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं हार्ट की जो लाइन है इनकी बिल्कुल स्ट्रेट चल रही है और हल्का सा ऊपर की तरफ कर्व भी है, कुछ इस तरह की सीधी रेखा और थोड़े कर्व के साथ। तो ना ही बहुत ज़्यादा इमोशनल और ना ही बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल, यहाँ पर एवरेज टाइप की यहाँ पर क्वालिटीज दिखाई दे रही हैं। हार्ट लाइन से नीचे की तरफ निकलने वाली कुछ हल्की रेखाएँ भी नजर आ रही हैं, यहाँ पर आपको दिखाना चाहूँगा। कुछ इस तरह की ब्रांचेस जो नीचे की तरफ चलती हैं हार्ट लाइन से, यह इमोशनल सेटबैक्स की लाइंस रहती हैं। जितनी ज़्यादा लाइंस इस तरह से नीचे की तरफ हो, उतनी बार व्यक्ति को लाइफ में इमोशनल सेटबैक्स देखने को मिलते हैं। ओवरऑल काफ़ी लॉयल टाइप की पर्सनैलिटी इनकी रहेगी और काफ़ी प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी भी कह सकते हैं, क्योंकि बिल्कुल स्ट्रेट इनकी हार्ट की लाइन है, बहुत ज़्यादा कर्व नहीं है इसमें। और देखा जाए तो थोड़ी सी सेल्फ सेंटर टाइप की पर्सनैलिटी भी हम कह सकते हैं। अदरवाइज कोई भी मेजर प्रॉब्लम हार्ट से रिलेटेड यहाँ पर नज़र नहीं आ रही। माइंड की लाइन को देखा जाए तो माइंड की लाइन बहुत ही स्ट्रेट है और काफ़ी लंबाई में है, जिसकी वजह से मेमोरी इनकी काफ़ी शार्प रहने वाली है। आप देख सकते हैं इस तरह की लंबी रेखा माइंड की और जिसमें से एक ब्रांच निकलकर ऊपर की तरफ जाती हुई, इस तरह की ब्रांच व्यक्ति को क्लेवर माइंडेड बनाती है और ऐसे व्यक्ति बिजनेस करने के मामले में काफ़ी शार्प हो जाते हैं और दूसरे की जेब से पैसा निकलवाने की कला इन्हें ज़रूर आती है। और शार्प माइंड लाइन का यहाँ पर इन्हें बेनिफिट भी रहेगा और कई बार इस तरह की शार्प लंबी जो माइंड की लाइन है यह नुकसान भी करती है, क्योंकि ऐसे व्यक्ति की मेमोरी ज़्यादा शार्प होने की वजह से पुरानी से पुरानी बातें भी माइंड में रहती हैं और उन्हें भूल पाना इनके लिए काफ़ी मुश्किल हो जाता है। अदरवाइज दोनों ही लाइंस बिल्कुल स्ट्रेट चल रही हैं, बहुत ज़्यादा झुकाव नहीं है इस लाइन में भी, जिसकी वजह से प्रैक्टिकल और रियलिस्टिक टाइप की पर्सनैलिटी इनकी मैं देख पा रहा हूँ। आगे बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो लाइफ की लाइन है काफ़ी अच्छी लंबाई में और पीछे की तरफ मुड़ती हुई और यहाँ से एक हल्की ब्रांच बाहर की तरफ निकलती हुई जो इन्हें विदेश यात्रा दे सकती है, लेकिन बहुत ज़्यादा लंबे समय के लिए नहीं। कुछ समय के लिए ये विदेश जा सकते हैं, स्टे कर सकते हैं थोड़े समय के लिए, लेकिन अगर इनकी ओवरऑल लाइफ की लाइन को देखा जाए तो पूरी तरह से पीछे की तरफ मुड़ती हुई अपनी फैमिली से, अपने अपनी मदरलैंड से बहुत ज़्यादा अटैच रहेंगे, जिस वजह से फॉरेन में ज़्यादा लंबा समय यह नहीं रुक पाएँगे। और अगर देखा जाए यहाँ पर आपको नज़र आएगा काफ़ी सारी Stress Lines इनकी लाइफ लाइन को भी डिस्टर्ब करती है। तो यह Stress Lines दोनों तरह के स्ट्रेस देती हैं, या तो हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स या फिर मानसिक तनाव, ऐसी दिक्कतों का सामना व्यक्ति को करना पड़ता है। लेकिन अगर देखा जाए तो इनकी लाइफ की लाइन काफ़ी लंबाई में है, एज काफ़ी लंबी रहेगी, 80 के आसपास की एज। लेकिन यहाँ पर आकर सिक्सटीज़ के पास आकर आपको यहाँ पर नज़र आ रही होगा एक आइलैंड। यह आइलैंड बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है हेल्थ के लिए, क्योंकि आइलैंड की फॉर्मेशन यहाँ पर इनकी मरकरी लाइन और एक ऑफशूट से बन रही है जो डाउनवर्ड चल रहा है। और यह एक तरह से जो आइलैंड है 60 के आसपास की एज में इन्हें हेल्थ रिलेटेड दिक्कतें दे सकता है। उसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पर इनकी जो लाइन ऑफ मरकरी है, इसको हम हेल्थ लाइन भी कहते हैं, ये भी ओवरलैप हो रही है, तो स्टमक रिलेटेड प्रॉब्लम्स का सामना इन्हें करना पड़ सकता है। और विया लसीविया लाइन आपको यहाँ पर काफ़ी क्लियर नजर आएगी। इस तरह की लाइन जो ये आड़ी रेखा आपको नजर आ रही है, चंद्र एरिया और शुक्र पर्वत को आपस में जोड़ती हुई, इस तरह की लाइन व्यक्ति को एडिक्शंस दे सकती हैं, एलर्जीज दे सकती हैं। इस तरह की लाइन का होना बहुत ज़्यादा शुभ नहीं माना जाता। विया लसीविया या Line Of Addiction इस लाइन को कहा जाता है। इस तरह की लाइन होने की वजह से व्यक्ति को किसी न किसी तरह की लत लग सकती है, चाहे वो अल्कोहल है, चाहे वो कोई मेडिसिन है या वो स्मोकिंग है। इन सब चीज़ों से थोड़ा सा इन्हें परहेज करना चाहिए ताकि इसी इस तरह की लत से या इस तरह की एडिक्शन से यह बचे रह सकें। और यहाँ पर शुक्र एरिया देखा जाए तो काफ़ी उभरा हुआ शुक्र एरिया जो हर तरह की सुख सुविधाएँ इन्हें देता हुआ नजर आ रहा है। इसकी वजह से व्यक्ति के खर्चे भी काफ़ी अधिक रहते हैं। और अगर यहाँ पर मनी ट्रायंगल को देखा जाए तो मनी ट्रायंगल भी पूरी तरह से बंद नहीं है, जो इनकी खर्चीली पर्सनैलिटी को शो करता है। काफ़ी ज़्यादा खर्चे इनके लाइफ में रह सकते हैं। यहाँ से मनी ट्रायंगल खुला होना ओवरफ्लो और आउटफ्लो की यहाँ पर एक तरह से कंडीशन को दर्शाता है। पैसा इनके पास आएगा खूब, लेकिन यह उसको बचा नहीं पाएँगे और इनके खर्चे काफ़ी ज़्यादा लाइफ में रहने वाले हैं। उसके अलावा आप देख सकते हैं चंद्र एरिया यहाँ पर अच्छा है, लेकिन जो वी एल सी लाइन की फॉर्मेशन है जिसकी वजह से थोड़ा अफेक्ट पड़ रहा है, तो यह एरिया भी थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है वी एल सी लाइन की वजह से, और मानसिक तनाव जैसी दिक्कतों का समय समय पर व्यक्ति को सामना भी करना पड़ता है। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है, तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।